तो आज हम बात करेंगे critically endangered mammals के बारे में मतलब इस्तंधारी जीव उन सब के बारे में IUCN की लिस्ट में जो केटेग्राइज किया गए है as critically endangered species कौन-कौन से हैं उन सब के बारे में पूरे डेटेल में हम बात करेंगे उसके साथ ही IUCN और उसकी जो रेट लिस्टे उनके बारे में पूरे डेटेल में बात करेंगे ठीक है और अगर आप लोगो किसके PDF चीज़ नीचे डिस्क्रिस्ट में डाउनलोड का लिंग है आप वहाँ से PDF पी डाउनलोड कर सकते हैं ठीक है so let's start तो सबसे पहले में बात करते हैं IUCN के बारे में ठीक है इंटरनेशनल यूनियन पर कंजर्वेशन ऑफ नेचर ठीक है जो कि एक इंटरनेशनल औरगनाईजेशन है ठीक है नेचर के कंजरू करने के लिए और नेचर नेचरल रिसोर्स जो होते हैं उनके सस्टेनेबल इसको नेचर रिए यूपन के नाम से एक बनाया था उसको इसको एस्टेबलिश किया था ठीक है और इसका जो इनिसियेटिव है ठीक है उसका उसका ग्रेडिल जाता है यूनेशको के जो फर्स्ट डिरेक्टर जर्नल थे जो कि एक बिर्टिस बायलोजिस्ट थे चुलियन होक्सले उनको जाता है ठीक है और इसका हैड़कुर्टर है स्विजर लेंड में ठीक है और आयूसीन जो है उसका अब्जर्वर और कंसल्टेटिव स्टेट्ट है आफ्सटी के लिए से उसमें यह काफी अच्छा डूप ले करता है इंटर्नेशनल कंवेंशन को इंप्लीमेट करने के लिए अब बात करते हैं IUCN की रैड बुक के बारे में ठीक है जिसको डाट डाटा बुक के नाम से जानते हैं ठीक है IUCN रैड लिस्ट के नाम से इसको जाना जाता है ठीक है इसमें different kind of species का information दी गई है ठीक है और इसको continuously अपडेट किया जाता है ठीक है और इसको इसू किया जाता है IUCN के द्वारा इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजरवेशन आफ नेचर है जो सुर्जर लेंड में लोकेटेड है अभी जिए और यह जो फिर्स टाइम जो रेड डाटा बुक है फिर्स टाइम इसू कि गए थी 1966 में आई इसीन के जो special survival commission है उसके द्वारा और इसमें जो Pink Page है ठीक है इसमें Pink Page होता है ठीक है इस रेड डाटा बुक में ठीक है क्रिटिकली एंडेंजर्ड इस्पेसीज को पिंग पेज में ठीक है और ग्रीन पेज होता है वो पिसेकली जो फॉर्मल इंडेंजर्ड इस्पेसीज जो थे बट अभी उनको रिकवर कर लिया गया जहां पर अब उनके लिए कोई ध्रेटर नहीं है ठीक है उनको इंक्लूड क किया जाता है green page okay तो अब आप करते है critically endangered के बारे में ठीक है किसी भी species को critically endangered में कैसे categorize किया जाता है ठीक है उसके लिए basic criteria होता है कि अगर उसकी population में last 10 years में 90% से ज्यादा reduction हुआ है तो ठीक है और अगर उसके population size में ठीक है wild में उसके extinct होने की ठीक है 50% से कम अगले 10 साल में तो भी उसको critically endangered में categorize कर दिया जाएगा इन तीनों criteria को match करने के बाद किसी भी species को critically endangered species की list में categorize कर दिया जाता है ठीक है जिसको जो की pink page में होती है ठीक है यह वर्ल्ड का smallest wild pig है जिसका की adults जो होते हैं उनका maximum weight only 8 kg होता है ठीक है यह relatively undisturbed area में या फिर grassland वाले area में पाया जाता है generally ठीक है इनीशियली यह जो southern हिमाले के जो foot hills है उस region में पाया जाता था बट अब यह only मनास wild lab century जो है जो की असाम में है वहां पे और उसके buffer zone में पाया जाता है only ठीक है और इसके लिए main threat degradation grassland का degradation या फिर dry season और a forestation of grassland यह इसके main threats है ठीक है तो अब बात करते हैं अंडमान white toothed through के बारे में ठीक है यह basically night में active होते हैं ठीक है और यह leaf litter ठीक है पत्तों के बीच में जिसे पत्तों के एक जुम पड़ा है वहां के बीच में पाया जाता है ठीक है और जो रॉक जो होती है उनके बीच में जिसे फ्रक्चर होगे रहा हो जाता है ठीक है वहां पर जो जगे खाली होते हैं वहां पर यह habitat करते हैं ठीक है और यह basically mount harriet national park ठीक है जो की south जिसे इनको खाफी threat होती है ठीक है और नेक्स्ट वान है जैंकिन्स अंडमान spiny शुरू ठीक है यह भी सेम उन्हीं की तरह है ठीक है अंडमान का जो वाइट टूथ सुरू है और लाइट में नाइट में ही यह काफी active होते है ठीक है और यह भी सेम जगे पर पाय जाते है जहां पर यह पाय जाते है ठीक है लीफ के लिटर में या फिर रॉक के अंदर जो फ्रक्ट्र हो ज़ता है उस जगे पे ठीक है और यह बेसिकली जो राइट मारो ठीक है एक व्लेच है यह साउथ अडमन आइलेंड में ठीक है फरार गंज में ठीक है तो वहाँ पे और यह माउंट हेरेट नेशनल पार्क है साउथ अंदमान आइलेंड पोर्ड बिलेयर में वहाँ पर पाये जाते हैं ठीक है और इनके लिए में थ्रेट बेसिकली वही नैचुरल डिजास्टर से ठीक है सुनामी वगेरा या फिर वेदर कंडिशन्स में ड्रास्टिक चेंज होना यह सब इनके लिए में थ्रेट है ठीक है और नेक्स्ट वन है कोंडाना रैड जिसको मिलर्ड या कोंडाना भी बोलते है ओके और यह ओनली इंडिया में पाया जाता है ठीक है यह कभी-कभी िशन्रं भी बनाता है हुद कजाल भी बनाता है रहने के लिए तृकल अट्रॉपीकल और समभी के द्राई दीक है टॉरेस्ट में पाया जाता है और कभी-कभी हुआ है तोपिकल स्कव फॉरेस्ट में भी पाया जाता जो सिन घड़ प्लेटाउ जो है जो कि पुड़े में है महारास्ट में वहां पर बेसिक लिए पाया जाता है तो वह चीजिस के लिए काफी ज्यादे थ्रेट अगती है तो टूरिजम का डिस्टाबेंस वगेरा इन सब चीजों से जिसको काफी थ्रेट पाए जाती है, कॉंडाना रेट को नेक्स्ट वन है गालार्ज रोक रैट जिसको की अल्वीरा रेट भी बोलते हैं, यह मीडियम साइज का नॉक्तूरल है, नॉक्तूरल टिक जो की इंडिया में एंदेमिक हैं और यह बेसिकल ट्रोपिकल ड्राइड इ एरियाज में जैसे रॉक के अंदर जो खाले स्पेस होता है फ्रक्चर होनी के वज़े से वहां पर पाया जाता है और जो तमिल नाडू के जो इस्टर्न घाट है वहां पर यह बेसिकली एडिया में पाया जाता है और वहीं तक ही यह लिमिटेड है ठीक है और फॉरेस्ट का कन्वर्जन या फिर फ्यूल वुड के लिए जो फॉरेस्ट अगरा को काट दिया जाता है उन सब चीजों से इसको काफी जाता थ्रेट ठीक है और नेक्स्ट वन है नम्दपा नैस्टनल पार गया फिर नम्दपा फाइलाब सेंचुरी जिसको बोलते हैं जो कि अरुनाचल प्रदेश में है वहां पर पाई जाती है ठीक है बेसिकली एक ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में पाई जाती है ठीक है और यह फूड के लिए इनको हंट किया जाता है य थिर्वंक्योद र्वंकव में ठीक केला में है अभी एंडयमिक है इंडिया में पेकर यह बैसिकली बूलेड प्लेइन में या फिर हिल प्लेन जो होता है सबस्क्राइब एवर ग्रीन फोरेस्ट में बरीजन इलिल利म पा को समन पर यो unbelievably تटाए मेंğl तुछ बियुटेड है बन इनके लिए कैन और नेक्स्ट वन है सुमंत्रा राइनोसॉस यह वर्ड का स्मालेस्ट अंड मोस्ट डेंजरस इस्पीसीज है आउट ओफ फाइव राइनोसॉस और अभी यह इंडिया में रीजनली एक्स्टिंट है और बेसिकली यह लाइन को लिए आपक का सी हमाले जो है इसके फूट हेल्स में यह पाया जाता था और और नॉर्ठ इस्टन इंडियां में भी कुछ पायाखते ऐसे ठीक है और इसके अलाव जो दूसरे स्पीसीज है जावा नाइनोस ठीक है वो भी इंडिया में एक्सिंट है उसको कुछ जो रेड डियर जो होती है ठीक है उनका ही एक सब इस्पीसीज है ठीक है और यह बेसिकली जो टैन रिवाराइन फॉरस्ट या फिर हाई वेली और जो कस्मीर वेली के जो माउंटेंस रीजन है या फिर हिमाचल प्रदेश का नदर्न चंबा जो है उस जगह पर यह पाए जात टॉमेस्टिक लाइट सक के दारा और पूचिंग पूचिंग इसका में थ्रेट का रिजन ठीक है तो इतने ही ठेक जो कृतिकली एंड इंडजन में बलतें ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही ओप यू काईस फांड इस फांड इसफुल एड इफ्यू फांड यू पांड share and subscribe to study couch thanks for watching and have a good day